दोस्तों, यदि आप भी एक क्रिएटर हैं, आप यूट्यूब में अपनी वीडियोस अपलोड करते हैं तो आपको अपनी वीडियो के लिए कीवर्ड यानी कि टैग लगाने की ज़रूरत तो पड़ती होगी। पर यदि आप उसके बारे में नहीं जानते हैं, आप अपने टॉपिक से रिलेटेड बहुत अच्छे टैग्स नहीं फाइंड कर पाते हैं, तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिसका यूज़ करके आप अपने टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे कीवर्ड फाइंड कर सकते हैं, या आप किसी के वीडियोस के कीवर्ड को देखना चाहते हैं तो उसकी सहायता से आप देख सकते हैं। दोस्तों, यदि आप एक सही कीवर्ड अपनी वीडियो में चूज़ करते हैं तो दोस्तों आपके वीडियो के वायरल होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, खासकर यदि आप एक नए क्रिएटर हैं तो। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा दोस्तों, और यदि आप चैनल पर नए तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर पर चले जाएंगे और यहाँ पर आपको सर्च करना है Tag You, और इसके बाद इसे सर्च कर लेंगे लिखकर। तो दोस्तों, आपके पास ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैंने इसे पहले से इंस्टॉल करके रखा है और इसे ओपन कर लेंगे। दोस्तों, ओपन करने पर इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिलता है सजेस्ट कीवर्ड, इस पर आप क्लिक करके दोस्तों आपके वीडियो का जो भी टॉपिक है आप इधर पर लिख देंगे तो उससे रिलेटेड बहुत सारे कीवर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए मैं एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर लिख देता हूँ होम की और इस पर सर्च करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड आ गए हैं। आप अपनी वीडियो में इन सभी कीवर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे आपको कॉपी का आइकन दिख जाता है, आप इस पर क्लिक करके इसे कॉपी कर सकते हैं और अपनी वीडियोस के लिए यूज़ कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि आप दूसरे यूट्यूबर के वीडियोस के कीवर्ड को देख पाएँ, उनका यूज़ कर पाएँ अपनी वीडियो में, तो दोस्तों यहाँ पर आप बैक आ जाएंगे और सेकेंड ऑप्शन जो कि है गेट टैग्स फ्रॉम यूआरएल, इस पर क्लिक कर देंगे और आपको यहाँ पर उस वीडियो का यूआरएल पेस्ट करना है जिसके कीवर्ड आप देखना चाहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं अपनी वीडियो के कीवर्ड को देखना चाहता हूं तो मैं आपको बताता हूं। आप उस वीडियो पर जाएंगे। देखिए दोस्तों, जैसे ये मैंने अपना चैनल खोल लिया है और मैं ये सेकेंड नंबर की वीडियोस के कीवर्ड को चाहता हूं तो मैं इस पर थ्री डॉट पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर share इस ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है कॉपी लिंक, इस पर क्लिक कर देंगे और दोस्तों यहाँ पर बैक आ जाएंगे और यहाँ पर उस लिंक को पेस्ट कर देंगे। तो दोस्तों, जो वीडियोस में कीवर्ड मैंने यूज़ किए थे वो सब यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। आप इन्हें कॉपी कर सकते हैं और अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। कॉपी के लिए नीचे आइकन दिया गया है, आप उस पर क्लिक कर लेंगे और उन्हें एक जगह पर दूसरी जगह पर पेस्ट कर देंगे और अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से आपकी वीडियो की वायरल होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। पर आपको एक बात का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि यदि आप किसी दूसरे के वीडियोज़ के कीवर्ड यूज़ कर रहे हैं तो वीडियो ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। दोस्तों, वो वीडियो प्रेजेंट में या कुछ दिन या कुछ महीने पहले ही बना होना चाहिए। ज़्यादा पुराना वीडियो यदि आप उनके कीवर्ड का यूज़ करेंगे तो आपकी वीडियो रैंक नहीं कर पाएगा दोस्तों।
चलिए बैक आ जाते हैं। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आप फाइंड कर पाएँ कि आपने जो वीडियो बनाया है उसमें कितना कंपटीशन है, फाइंड कॉम्पिटिटर इस ऑप्शन थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और दोस्तों अपनी वीडियो का यूआरएल यहाँ पर पेस्ट करना है। तो दोस्तों आपको अपने कॉम्पिटिटर के बारे में पता चल जाएगा। चलिए एग्जांपल के तौर पर मैं अपना एक वीडियो ले लेता हूँ। जैसे मैंने एक वीडियो बनाया जो फर्स्ट नंबर है, इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो दोस्तों मैं इसमें कंप्यूटर ढूंढना चाहता हूँ कि कितने कितने लोगों ने इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बनाया है। तो इसके लिए सबसे पहले फिर से share वाले ऑप्शन पर जाएंगे और कॉपी लिंक कर लेंगे और यहाँ पर आपको फिर से पेस्ट कर देना है उस लिंक को और चेक इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तब आपके सामने कंप्यूटर ओपन हो जाएंगे दोस्तों कि इससे रिलेटेड देखिए दोस्तों, मतलब सिर्फ मैंने ही इस वीडियो को बनाया है, आज से पहले इस वीडियो को किसी ने नहीं बनाया दोस्तों। तो इसमें मुझे बहुत ज़्यादा स्कोप मिल जाएगा, मेरी वीडियो के वायरल होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी दोस्तों। चलिए, जैसे अभी मैंने बताया है इसमें कॉम्पिटिटर तो बताया नहीं, चलिए अब दूसरा वीडियो ले लेते हैं और आपको बता देता हूँ कि उसमें कितने कॉम्पिटिटर हैं ताकि आपको पता चल पाए कि किस प्रकार से चलता है। चलिए मैं अपना दूसरा वीडियो ले लेता हूँ। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लीजिएगा। मेरे चैनल का नाम और लोगो आपको दिख रहा होगा। चलिए अब नीचे देखते हैं एक वीडियो दोस्तों जो मैंने बनाया था, how to find trending topics for YouTube videos. मैं इस, इस पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देता हूं और इसकी लिंक को कॉपी कर लेता हूं, उस वीडियो की लिंक को, और यहां पर पेस्ट कर दूंगा। तो दोस्तों मुझे कॉम्पिटिटर मिल जाएंगे कि इस टॉपिक से रिलेटेड कितने लोगों ने यहाँ पर वीडियोस बनाया है। तो मुझे चार या पाँच लोग के मिल जाएंगे दोस्तों जिन्होंने इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनाया। दोस्तों देखिए ये मैं, मैंने बनाया है। इसके बाद मैं इस पर क्लिक, देखिए दोस्तों इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बन चुकी हैं दोस्तों कई। ये इस प्रकार आप कॉम्पिटिटर फाइंड कर सकते हैं।
दोस्तों यदि आप दूसरे के वीडियोस के कीवर्ड को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको नीचे एक आइकन दिखता है, आप पूरे कीवर्ड को यहाँ से कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे दोस्तों, और उसके बाद अपनी वीडियो में इन कीवर्ड को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप दूसरे के वीडियोस के कीवर्ड को अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों आप ये कैसे कर पाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपनी वीडियोस के लिए कीवर्ड फाइंड कर सकते हैं, दूसरे के वीडियोस के कीवर्ड को देख सकते हैं, उनका यूज़ अपनी वीडियोस के लिए कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, यदि ये अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ share कीजिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियोस अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.